स्टूडेंट्स, हम देख रहे हैं English सब्जेक्ट का सॉल्यूशन। इससे पहले आपके लिए हिंदी सब्जेक्ट कंप्लीट करा दिया गया, तो हिंदी सब्जेक्ट का सॉल्यूशन अगर आप देखना चाहते हैं तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपकी Playlist अवेलेबल है और वीडियो के एंड में भी आपको थंबनेल मिल जाएगा, Playlist मिल जाएगी, उसके भी, उसके थ्रू भी आप जो है सॉल्यूशंस देख सकते हैं। ये जो क्वेश्चन पेपर है आपका, अगले महीने से आपके एग्जाम 15 तारीख से 15 सितंबर से जो है टेंटेटिव डेट जारी कर दी गई है, आप उसको Playlist में देख सकते हैं, पूरी डेट शीट अवेलेबल है। तो यहाँ पर जो है आपका ये पैसेज है, पहले पैसेज को पढ़ना है, उसके बाद में आंसर्स देने हैं। इसमें youth in any country form its backbone, यानी कि यहाँ पर सीधा सीधा बोला गया किसी भी देश में युवा उसकी रीढ़ की हड्डी होते हैं, ठीक है। It is one youth shoulder that the responsibility of change और प्रोग्रेस एंड इनोवेशंस लाइज, यानी कि यहाँ पे बोला गया है यह एक युवा का ही कंधा है जिस पर परिवर्तन, प्रगति और नवचार या नवचारों की जो जिम्मेदारी या उसके ऊपर ही होती हैं। इस तरह से ये पैसेज जो है पूरा युवा के बारे में दिया गया है, क्या-क्या सिस्टम में थोड़ी सी प्रॉब्लम्स है उसके बारे में बताया गया है। तो इस पैसेज को पढ़ लेना। इसकी Pdf अगर आपके पास नहीं है तो इसी वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसकी Pdf अवेलेबल है, वहाँ से आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। तो इस Pdf को पढ़ने के बाद ही आपको जो है इसके सॉल्यूशंस जो है समझ में आ पाएंगे। तो इस ज़रूर पैसेज को एक बार पढ़ लेना, उसके बाद ही जो आपके क्वेश्चंस होंगे वो बेटर जो है आपको लगेंगे। तो यहाँ पर जो है इस पैसेज को पूरा पढ़ लेना। ये 4 नंबर है पैराग्राफ और इसके बाद 5 नंबर पैराग्राफ है। अब यहाँ पे जो पहला क्वेश्चन है, on the basis of your understanding, आपको पैसेज के हिसाब से जो है क्वेश्चंस के आंसर देने हैं। पहला क्वेश्चन यहाँ पे क्या पूछा गया देखिए, <clears throat> the youth in any country are, अभी अभी हमने पढ़ा था, तो यहाँ पर जो है स्टार्टिंग में ही एक ही लाइन में बहुत कुछ बता दिया था। तो यहाँ पर ये सारी चीज़ें आपको ए ऑप्शन भी मिलेगा स्टेरी आइड, उसके बाद में बी ऑप्शन में मिलेगा फुल ऑफ आइडलिज्म और सी ऑप्शन में मिलेगा बबलिंग विद एनर्जी। तो ये सारे के सारे ऑप्शंस जो हैं आपको मिल जाएंगे सॉल्यूशन जो आप पैसेज पढ़ोगे उसी के अंदर। तो ये सारे ऑप्शंस सही हैं और इसका जो आंसर हो जाएगा हमारा वो हो जाएगा आपका D options, all of the above, ठीक है। तो यहाँ पर यही आपको बस सिंपली आंसर्स इसी तरह से देने हैं कि आपको जो पूछा गया है किसी भी देश में युवा जो है <clears throat> उनके कैसे होते हैं, स्ट्रेट आईड होती हैं और यानी कि उनको बोल सकते हैं तारों जैसी आंखें होती हैं, फुल ऑफ आइडलिज्म होते हैं यानी आदर्श, आदर्शवाद से भरे होते हैं और बबलिंग विद एनर्जी और जो है ऊर्जा के साथ बुदबुदाते रहते हैं। तो ऑल ऑफ अबव जो है इसका आंसर डी हो जाएगा। इसके बाद आ जाइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे। यहाँ पे सेकंड क्वेश्चन पूछा गया है, the cultural revolution of China aimed at dash. तो यहाँ पर कौन सा ऑप्शन आएगा अगर आप पैसेज पढ़ते हैं तो इसमें चीन की सांस्कृतिक क्रांति का क्या उद्देश्य है, तो आ जाएगा removing the dead wood in the party. तो यहाँ पे सी ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा, जिसमें है पार्टी में मृत लकड़ी को हटा देना, ठीक है। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन जो है इसमें आपसे पूछा गया है what can cause an extensive damage to national fabric. तो नेशनल ताना बाना जो है इसको कौन डैमेज कर रहा है, तो यहाँ पे thinking along caste and communal lines, जो जाति और संप्रदाय की सोच है यही जो है इसको डैमेज करती है। उसके बाद में नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, इसमें पूछा गया है the nagging problem that India face today as per the passage. तो यहाँ पर आज भारत में जिस संकट का साम, समस्या का या जिस विकट समस्या का सामना कर रहा है वो कौन सी है? तो यहाँ पर जो है आंसर कौन सा हमारा हो जाएगा? पॉपुलेशन एक्सपोजन। तो यहाँ पर जो है बढ़ती हुई जनसंख्या जो है ये सबसे बड़ा एक कारण है। इसके बाद बी पार्ट में जो है from the words from the given choice that have the same meaning, तो फाइंड करना है आपको वर्ड्स जिसका मीनिंग सेम हो। इंडिपेंडेंस मीन्स फ्रीडम होता है, इंडिपेंडेंस मतलब आज़ादी, फ्रीडम मतलब भी आज़ादी, तो आपका ए ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा। और रिमूव मीन्स होता है एलिमिनेट करना, रिमूव मतलब हटाना, एलिमिनेट भी हटाना होता है। उसके बाद में आपका नेक्स्ट जो है डेवलपमेंट, डेवलपमेंट का मतलब होता है प्रगति करना और प्रोग्रेस का मतलब भी प्रगति करना, तो यहाँ पे बी ऑप्शन जो आपका करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद है read the following passage and answer the questions. तो यहाँ पर जो है ये पैसेज सेकंड नंबर आपको पढ़ना है और इसके जो क्वेश्चंस हैं उनके आंसर्स देने हैं। इसमें बी पार्ट भी है, फिर आपका सी पार्ट भी पढ़ना है, ठीक है। जैसे जैसे आपके पार्ट्स हैं इनको पढ़ने के बाद में आपसे जो क्वेश्चंस पूछे जाएंगे उनके आंसर्स आपको देने हैं। इसके बाद इसमें ई पार्ट भी है, तो यहाँ पर देखिए एफ पार्ट भी है और उसके बाद में यहाँ पर जो है आज ये पहला क्वेश्चन जो पूछेगा, on the basis of your reading of the above passage make notes on it in the points only using recognisable abbreviations wherever necessary. अगर ज़रूरत है तो एब्रीवेशंस देने हैं जिसको शॉर्ट फॉर्म बोलते हैं, और सप्लाई सूटेबल टाइटल ऑल्सो। तो यहाँ पर सबसे पहले जब हम, अ, नोट्स लिखते हैं तो नोट्स या समरी राइटिंग लिखते समय ध्यान रखना है कि हम कभी भी पैसेज को पहले एक बार समझें। अगर पैसेज आपको समझ में नहीं आएगा तो आंसर जो है आपका करेक्ट नहीं हो पाएगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है कि आप किसी भी पैसेज को समझ कर ही आंसर दें उसको, तो ये ज़रूरी रहेगा। तो चलिए हम इसका टाइटल सजेस्ट करते हैं। अगर आप इस पैसेज को पढ़ लेते हैं और अगर आपने नहीं पढ़ा है तो पढ़ लीजिए एक बार जो मैंने आपको दिखाया है, या फिर पीडीएफ डाउनलोड करके भी पढ़ सकते हैं आप। तो यहाँ पर जो है आपका शीर्षक जो हो जाएगा एलिमेंट्स ऑफ एटिक्यूटी। तो एटिक्यूटी जो है एलिमेंट्स ऑफ एटिक्यूटी का मतलब हो गया शिष्टाचार के तत्व, ठीक है। तो ये हमने टाइटल दे दिया इसका। अब इसमें जो है हम इसके जो शॉर्ट नोट्स बनाते हैं तो इसमें बेसिक मॉरल ड्यूटीज़ कौन-कौन सी है, बुनियादी नैतिक कर्तव्य जो हैं उनमें से हम, अ, पॉइंट बना देंगे। तो हम तीन पॉइंट इसमें लिखते हैं, consideration of, uh, consideration for the weak and respect for age, ठीक है। तो कमज़ोर के लिए जो है, कमज़ोर और कम उम्र के लिए जो है, अ, अ, जो जिसकी ज़्यादा उम्र है उसके लिए हमें रिस्पेक्ट जो है कंसीडर करनी चाहिए। बोविंग बिफोर एल्डर्स, और बड़ों के सामने झुकना सीखना चाहिए। और उसके अलावा जो है not sitting in front of their elders, और जो है बड़ों के सामने नहीं बैठना चाहिए। तो ये तीन पॉइंट जो है हम इसके अंदर डाल सकते हैं। इसके बाद जो है आपका नेक्स्ट पॉइंट, इसमें हम कह सकते हैं particle rules, sorry practical rules. तो प्रैक्टिकल रूल्स जो है व्यवहारिक नियम क्या-क्या हो सकते हैं, तो इसमें हो सकता है proper introduction of at parties. तो यहाँ पर जो है हम, अ, पार्टियों का उचित परिचय जो है जाने। उसके बाद में कीपिंग फिंगर्स क्लीन, तो हमारी जो उंगलियाँ हैं इनको बिल्कुल साफ रखें, मतलब हमारे ऊपर कोई उठा ना सके। और क्लीनिंग द स्पाइट अंडरफुट, तो यहाँ पर जो है आपका क्या हो जाएगा, पैरों के नीचे जो है जो स्पिट होती है यानी थूक होती है वो जो है साफ करें। इसके बाद जो है आपका आर्टिफिशियल ऑप्शनल ग्रेसेस क्या बोल सकते हैं, इसमें थर्ड पॉइंट में ले सकते हैं, जो आपके इसमें आ जाएगा एक development by the wealthy and leisure society. तो अमीर और आरा-, आराम वाला समाज, अमीरी और wealthy and leisure society develop करना है, वेल्दी और अमीर और आरामदायक समाज जो है डेवलप करना। How to enter at banquet room, जो है बैंक्वेट रूम में कैसे प्रवेश करें, और how to use a sword और ए हैंडचीफ, और जो है हम रुमाल और जो है आपका उसको खाने वाला जो आपका नाइफ होता है या बोल सकते हैं तलवार की तरह सॉवर्ड यहाँ पे यूज़ किया गया है, तो उसको कैसे यूज़ करें। तो ये सारे सब पॉइंट्स के साथ में मेन पॉइंट्स तो आपको इस तरह से लिखना है, ये मेन पॉइंट्स हो जाएँगे, इसके सब पॉइंट्स आपको इस तरह से डाल देने हैं, फिर आपको मेन पॉइंट डालना है, फिर उसके सब पॉइंट्स डाल दोगे आप, और फिर आपको मेन पॉइंट डालना है और सब पॉइंट्स डाल सकते हो। ये तो मैंने अपने बेसिस पे बनाया है, आप चाहें तो और भी पॉइंट्स इसमें लिख सकते हैं, कोई इशू नहीं है। बी पार्ट में पूछा गया है write summary of the passage in about 80 words. अब आपको समरी लिख देनी है इसको अबाउट 80 वर्ड्स में, तो बहुत ही सिंपल सा ये सारांश जो है इसको लिखना है। Every code of, etiquette contains three elements, basic moral duties, practical rules and artificial optional graces. ठीक है, तो शिष्टाचार के जो है, अ, तीन तत्व होते हैं, एक तो बुनियादी नैतिक कर्तव्य होता है, एक व्यवहारिक नियम होता है और एक वै-, वैकल्पिक अनुग्रह जो है वो होता है। और बेसिक मॉरल ड्यूटीज़ में क्या होती है, इन तीनों में क्या क्या होती है, एक एक लाइन में उसको समझा देना है, तो समरी हमारी कंप्लीट हो जाती है। ठीक है, तो समरी आप पढ़ लेना आराम से। अब सेक्शन बी में आते हैं राइटिंग पे। यहाँ पर जो है यू आर रोहित और Rashi, a president of excursion club, you have organise an excursion to Delhi during the summer vacations for the 12th students of your school. Write a notice in about 50 words informing the students about the proposed excursion. तो जो है आप कोई रोहित या राशि हैं और भ्रमण क्लब के अध्यक्ष हैं। एक्सर्शन मतलब होता है भ्रमण, ठीक है, तो एक्सर्शन क्लब यानी भ्रमण क्लब के जो है आप सदस्य हैं और <clears throat> अगर सदस्य सॉरी अध्यक्ष है और उसके अध्यक्ष के रूप में आप विद्यालय के बारहवीं के विद्यार्थियों के लिए ग्रीष्म अवकाश के दौरान दिल्ली भ्रमण का आयोजन कर रहे हैं तो छात्रों को भ्रमण के लिए जो है सूचना देने के लिए पचास शब्दों में जो है आपको सूचना लिखनी है। तो यहाँ पर जो है एक्सर्शन क्लब जो है आप डाल देंगे, ठीक है। उसके बाद में कोई भी आपको स्कूल डाल देना अपनी मर्जी से, डेट डाल देना है किस डेट को आपने जो है ये नोटिस लिखा है, और फिर नोटिस डाल देंगे मोटे अक्षरों में। और इसके बाद में जो है आप लिख देंगे यहाँ पे all students of class eleventh and twelfth are invited to join an excursion to Delhi. Delhi भ्रमण के लिए आप ग्यारहवीं और बारहवीं के बच्चों को बुला रहे हैं। इसमें आपने ड्यूरेशन लिखा, ठीक है, और उसके बाद में डेट्स लिखे और उसमें एक्सपेंसेस खर्चा क्या आएगा वो आप बता देंगे, कौन कौन से डेट से कौन से डेट तक जाना है ये बता देंगे। उसके अलावा आपसे इसमें कुछ पूछा नहीं गया खास, तो बाकी आप और यहाँ पर जो है इंटररी जो है इसको आप ज़रूर करेंगे क्योंकि अंडरसाइंड होगा ये, क्योंकि ये पूछा जाता है। इसके बाद इसका जो और पार्ट है इसमें आप जो आपका नाम है उसको ज़रूर यूज़ करना है। अगर आपको नाम नहीं दिया है तो आप अपना नाम लिखेंगे, लेकिन अगर आपसे नाम दे दिया गया है तो ध्यान रखना है, ठीक है। तो यहाँ पर जो है आपका ये हो गया। इसके बाद आते हैं नेक्स्ट, ये आपका इंटरनली जो होता है ये जानते ही हैं आप, ये जो यात्रा का कार्यक्रम है वो जो है अवेलेबल विद अंडरसाइंड, ये जो आप जब नाम लिखवाएंगे तो आपको मिल जाएगा, ये चीज़ बताई गई। चाहे तो आप लाइन को लिखें या फिर ना लिखें, लेकिन लिखेंगे तो बेटर रहेगा। उसके बाद में यहाँ पर those interested may contact the undersigned before seventeen August, ठीक है, और जो व्यक्ति इच्छुक है वो सत्रह अगस्त से पहले जो है ये संपर्क कर सकते हैं इसके लिए, जो भी इसके लिए रिस्पॉन्सिबल है। इसके बाद आ जाइए नेक्स्ट पार्ट में, इसका और पार्ट में जो है आपको बोला गया है you want to sell your house, write a suitable advertisement in about fifty words published in the for sale column of a newspaper. Newspaper के लिए कॉलम में आपको एक छोटा सा जो है आप लिखेंगे तो आप डेट डाल दीजिए, कहाँ से आपका है वहाँ तक डाल दीजिए। उसके बाद जो है न्यू हाउस फॉर सेल्स आप डाल सकते हैं इसमें, newly built ideally located house for sale, और चंद्रपुरा जो रोड है, इलेक्ट्रॉनिक सिटी है, इस तरह से आप सब कुछ उसमें डिटेल अपनी मर्जी से आप अपने आसपास के एरिया को भी बता सकते हैं, क्या क्या फैसिलिटीज़ हैं, कितने बी एच के रूम्स हैं, क्या उसकी फैसिलिटी रहेगी, हैं, क्या लोकेशन है, ठीक है। तो ये चीज़ें इसमें मेंशन करनी होती है। तो इस तरह से आपका एक जो है न्यू हाउस फॉर सेल जो है आप लिख सकते हैं नोटिस। इसके बाद जो है नेक्स्ट क्वेश्चन, इसमें आपसे पूछा गया you have lost your purse. आप ट्रेवल के दौरान जो है बस में आप जा रहे हैं धर्मशाला से कंगरा के लिए और हो क्या रहा है कि आप जो है एक पर्स जो है लॉस्ट कर जाते हैं, तो सूटेबल एडवर्टाइजमेंट देना है आपको नो लोकल न्यूज़पेपर के लिए। तो आप जो है लॉस्ट एंड फाउंड कॉलम में जो है आपको देना है, आप डेट मेंशन कर सकते हैं। उसके बाद में लॉस्ट फाउंड कॉलम में आपको बता देना है कि आप कौन हैं, कहाँ पे रहते हैं और आप क्या चाहते हैं। तो आप बता देंगे पर्स में क्या क्या डिटेल्स हैं, डीडी है, जो कि बत्तीस हज़ार पाँच सौ रुपये कैरी करता है। एक डीडी है उसमें डायरेक्ट जिसको डिमांड ड्राफ्ट बोलते हैं, चेक जैसा होता है, वो एक चेक है उसमें और सम कैश भी है उसमें और वो लॉस्ट हो गया है, उसका कलर बता देंगे। और आप बता दोगे कि कहाँ से कहाँ तक आप सफ़र कर रहे थे जिसके दौरान ये पर्स गिरा है और अराउंड क्या समय रहा होगा वो भी आप बता देंगे। और कोई अगर इसको पाता है, किसी को ये मिलता है तो कहाँ पे आपको, कहाँ पे वो इन्फॉर्म करेगा या फिर कहाँ पे आपको मिल सकता है, ये चीज़ आप जो है इसमें बता देंगे। सूटेबल रिवार्ड का प्रॉमिस कर सकते हैं कि आपको उचित इनाम दिया जाएगा अगर पर्स लौटाते हैं तो। इस तरह से आप जो लॉस्ट फाउंड कॉलम को फिलअप कर सकते हैं, आसानी से अपने शब्दों में लिख सकते हैं, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। चौथा क्वेश्चन जो है, you are Vikas student editor of your school magazine, write a report on the seven day special camp. Seven day का स्पेशल कैंप है organise by N N S S unit of your school, write report for the school magazine. School magazine के लिए एक छोटा सा रिपोर्ट बनाना है। इसमें आप जहाँ पे भी आपके स्कूल है वहाँ पर आप जगह का नाम और उसके बाद में डेट मेंशन करें और सीधे सीधे आप रिपोर्ट राइटिंग शुरू कर दें। यहाँ पर जो है छोटा सा एन एस एस कैंप जो है, national service scheme unit of H S school number two Dhar organised at camp, organised a camp at Pratappur village. आप जो भी जहाँ पे भी ये एन एस एस कैंप जो है कहाँ पे आयोजित करना चाहते हैं वो आप सारे जानने डिटेल्स डालेंगे। उसके अलावा जो इस कैंप को कितने दिन तक चलाया जाएगा वो डालेंगे। इस कैंप के अंदर कौन-कौन से प्रोजेक्ट जो हैं, कितने वॉलंटियर्स पार्टिसिपेट करेंगे, कितने दिनों का प्रोग्राम है और उस प्रोग्राम के ड्यूरेशन में आप क्या करेंगे, कौन-कौन से फेज़ जो है इसके अंदर लेंगे, उसके बारे में इसमें बताना है। तो इन चीज़ों को आप पढ़ लोगे तो आपको समझ में आ जाएगा, कोई ज़्यादा इसमें डिटेल आपको देनी नहीं होती, बहुत ईजी होता है। तो इसको आप इस तरह से आप देख सकते हैं। उसका और पार्ट में जो है यू आर सिमरन और Ravi your school organise a campaign say no to polythene bags. बहुत इंपॉर्टेंट मुद्दा रहेगा क्योंकि अभी अभी पॉलीथीन्स को बैक किया, बैन किया गया है, तो आपका सिंगल यूज़ पॉलीथीन को यू बैन किया गया है गवर्नमेंट के द्वारा। तो आपको जो है आपको एक कैंपेनियन जो चलाया गया है सराउंडिंग योर लोकेलिटी, ये आपके स्कूल की तरफ से, तो आपको जो है इसको मैगजीन में पब्लिश करने के लिए छोटी सी जो है एक रिपोर्ट जो है तैयार करनी है, ठीक है। तो यहाँ पर जो है हम इसको करते हैं रिपोर्ट को तैयार। तो देखिए इस तरह से say no to polythene bags by किसके द्वारा लिखा गया वो बता सकते हैं। रिपोर्ट राइटिंग में आप जगह और डेट मेंशन कर देना, उसके बाद आप रिपोर्ट राइटिंग स्टार्ट करेंगे। The environmental club of H H S school Uttam Nagar Delhi organised a week long campaign say no to polythene bags to create awareness in the localities adjoining the colony about the hazards of the polythene bags. Beside the members of the club, 200 other volunteers also took part in the campaign, which was flagged off by chairman of the school, Mr. Tripathi, who distributed paper bags among the among some of the shopkeepers of the area, taking from them polythene bags in exchange. तो इस तरह से त्रिपाठी जी ने आयोजन किया और 200 वॉलंटियर्स को जोड़ा गया। इस पॉलीथीन बैग्स के जो हजार्ड्स हैं उसके बारे में अवेयर किया है, किया गया लोगों को, कॉलोनियों को। और त्रिपाठी जी ने जो चेयरमैन है स्कूल के, उन्होंने जो है पेपर बैग्स बांटे हैं और उसकी जगह उन्होंने जो है पेपर बैग्स की बांटे हैं और साथ ही साथ उन्होंने एक्सचेंज में जो है प्लास्टिक बैग्स जो है पॉलीथीन बैग्स को ले लिया शॉपकीपर्स से। ये सारी चीज़ें इसमें बताई गई हैं, इन्हीं चीज़ों का आपको लिखना है और इस तरह से आपका जो है कंप्लीट एक रिपोर्ट राइटिंग बन जाएगी से नो टू पॉलीथीन्स के लिए, ठीक है। तो इस तरह से आप इसको पढ़ लेंगे, बहुत ईजी लैंग्वेज में लिखा है तो आपको ज़रूरत नहीं है टेंशन लेने की। इसके बाद आपका नेक्स्ट जो है उस क्वेश्चन की तरफ मूव करेंगे, आप इस क्वेश्चन को पढ़ सकते हैं। इसके बाद हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं जिसमें आ जाएगा आपका question number five. You are Ravi Chopra of 26 Civil Lines Solan. Last week you brought an automatic Whirlpool washing machine. आपने जो है लास्ट वीक जो है क्या खरीदा, एक वॉशिंग मशीन वर्लपूल का खरीदा और राम इलेक्ट्रॉनिक्स जो है उससे खरीदा, एम एस मेसर्स, एम एस को मेसर्स बोलते हैं, मेसर्स राम इलेक्ट्रॉनिक्स नया बाजार सोलन से। और now you find the machine is not cleaning clothes properly and is making an unbearable noise. और ये जो है ये एंड वो वाला नहीं है, ये ए एन डी वाला एंड है, ठीक है। एंड इट इज़ मेकिंग जो है सहन ना करने योग्य जो है साउंड भी आ रही है, साथ साथ में कपड़े भी नहीं साफ हो रहे हैं। तो एक लेटर लिखना है डीलर को और कंप्लेंट करना है जो आपको तकलीफ़ हो रही है और उसको रिक्वेस्ट करना है कि चेंज कर दो वॉशिंग मशीन जितना जल्दी हो सके उतना। तो यहाँ पर जो है सबसे पहले आपको देखना है कि अगर आपको दिया गया है कि आपका नाम क्या है तो यस आपको नाम अपना यूज़ करना है। उसके अलावा जो आपको एड्रेस दिया गया है इस एड्रेस को भी यूज़ करना है, साथ ही साथ जिस शॉप से आपने लिया है उस शॉप का भी एड्रेस यूज़ करना होगा। उसके बाद ही आप इसको आगे शुरू कर पाएंगे। तो सबसे पहले आप अपना एड्रेस लिखेंगे 26 सिविल लाइंस सोलन और उसके बाद में डेट डाल देंगे। उसके बाद में जिसको आप ये लेटर लिख रहे हैं उसका एड्रेस डालेंगे, ठीक है, नया बाजार सोलन। और उसके बाद में जो सब्जेक्ट है आपका complaint about the washing machine, तो ये आप डाल देंगे। उसके बाद में सर लिख करके सीधा सीधा आप बता देंगे I am sorry to inform you that the washing machine which I brought from you your shop against cash memo भी आपने बता दिया कि आपका कैश मेमो जो है 200 है और डेट जो है 7 तारीख को आपने 7 जुलाई को जो है 2 इयर्स गारंटी के साथ में जो है इसको ख़रीदा है, ठीक है। और जो है 2 इयर्स की गारंटी जो है ये इसका सारा वर्किंग जो है ये 10 दिन में ही रुक गया। Now machine makes an unbearable noise, और जो है मशीन जो है असहनीय जो है आवाज़ कर रही है और मोटर टीयर्स डेलिकेट्स फैब्रिक, और जो मोटर जो है वो फैब्रिक को क्या कर रहा है, फाड़ दे रहा है जो कपड़े हैं उसको। All these are causing great inconvenience and I feel cheated, और मुझे जो है ऐसा लग रहा है कि मुझसे मेरे साथ धोखा हुआ है और ये सही नहीं लग रहा है। I therefore request to remove the fault if it is minor, अगर छोटी मोटी समस्या है तो कम से कम इसको सही करिए, और replace if for a new one.
it for a new one as per the condition of guarantee certificate. अगर छोटी मोटी समस्या है तो रिपेयर कर दीजिए, नहीं तो जो गारंटी कार्ड में जो आपने कंडीशंस दिए हैं उसके अनुसार इसको रिप्लेस करके नया दे दीजिए। Your quick action will be highly appreciated, और जो आपका जल्द से जल्द निर्णय जो है वो बहुत ज़्यादा प्रशंसनीय होगा। और जो है आपको अपना नाम नीचे लिख देना है। इसके बाद में और पार्ट में जो है फिर से आपको लेटर राइटिंग लिखनी है, हेड, इसमें आपका हेल्थ ऑफिसर को लिखनी है of your time, town, complaint करना है insanitary condition of your area. आपका नाम आपको दे दिया है कि आपको पंकज कुमार यूज़ करना है, आपका एड्रेस 125 मॉल रोड शिमला दे दिया है। तो सबसे पहले आप अपना एड्रेस लिखेंगे, उसके बाद में head officer of your town उनको जो है लेटर लिखना है। तो सॉरी हेड, हेड नहीं, health officer, health officer your town, यानी कि आपके ही मॉल रोड शिमला पे ही ये हेल्थ ऑफिसर जो हैं, तो आप सीधा सीधा लिख सकते हैं। यहाँ पर जो न्यू दिल्ली नहीं लिखोगे आप, ये मिस्टेक से लिख गया, यहाँ पे आप शिमला लिखोगे, यहाँ लिखिए शिमला, एक जस्ट ए सेकेंड, यहाँ पे आप इसको नहीं लिखेंगे, इसको इरेज कर दीजिए क्योंकि ये दिल्ली नहीं है। आप जहाँ पे रहते हैं वहीं का एड्रेस लिखेंगे, तो यहाँ पर आप मेंशन करेंगे शिमला मेंशन कर देंगे। अब आगे बढ़ते हैं, जो है head health officer municipal corporation Shimla, और फिर इसके बाद में सब्जेक्ट आप ज़रूर लिख देंगे, बीच में सब्जेक्ट लिखना भूल गए हम। तो यहाँ पे सब्जेक्ट मेंशन करने के बाद में आप सर लिख करके सीधा सीधा आप जो है उसके अटेंशन को काइंडली ड्रॉ कर रहे हैं towards the insanitary condition of your area, और it is a tiny hell on earth, और जो है ये छोटा सा जो है एक है नरक बन चुका है। The sweeper does not, does not do his duty well, और जो सफाई कर्मचारी है वो अपनी uh, जो ड्यूटी है वो अच्छे तरीके से नहीं कहते। Heaps of dirty and lying here and there, जो गंदगी का ढेर है जो यहाँ वहाँ बिखरा पड़ा है। The drains are never cleaned, जो नालियाँ हैं वो कभी साफ नहीं होती है। Moreover it, it is full of pits, dirty water collect in them, और जो है ये नालियाँ साफ नहीं होती है और बहुत जगह पे तो गड्ढे हो गए हैं जहाँ पर गंदे गंदे जो पानियाँ हैं वो जो है कलेक्ट हो जाते हैं। मॉस्किटोज ब्रीड देम, और वहाँ पर जो मॉस्किटो पनपते हैं और they are harmful to health, और ये हार्मफुल है हेल्थ के लिए। ये सब चीज़ें बता करके आप जो है अब इसको ख़त्म कर देंगे। अगला जो पॉइंट है इसमें Manoj Meena write an article about 150 to 200 words, work is worship पे आपको आर्टिकल लिखना है। तो यहाँ पर जो है आप लिख देंगे वर्क इज वर्शिप किसके द्वारा है, बाय मीना। तो यहाँ पे मीना ने ये लिखा है और मीना अपना पैसेज जो है इस तरह से दो आपके उसमें हो जाएगा। There are different kind of work that people do to sustain their livelihood, और यहाँ पर बहुत सारे काम होते हैं जो लोग करते हैं अपनी ज़िंदगी गुजारने के लिए या गुजर बसर करने के लिए। इस तरह से आप बताते जाएंगे और पैराग्राफ आप पढ़ सकते हैं, पॉज करके समझिए पैराग्राफ को, आपको आसानी से समझ में आ जाएगा। इस पैराग्राफ को आप इस तरह से लिखेंगे पूरा का पूरा रिपोर्ट राइटिंग 150 टू 200 वर्ड्स में। तो यहाँ पर आप लास्ट में जो ज़रूर लिखेंगे कि वर्क इज़ वर्शिप, क्योंकि इसके बारे में है। उसके बाद नेक्स्ट जो पैराग्राफ अगर हम बात करते हैं तो आर्टिकल जो है आपको the evil of drug addiction, ठीक है। तो यहाँ पे drug abuse a social evil हम इस तरह से इस टॉपिक को डाल देते हैं। और बाई रोहन जो है इसमें नाम नहीं दिया तो हम यूज़ कर लेते हैं कोई भी नाम, और फिर आप जो है इस आर्टिकल को और इस पैराग्राफ को जो है आप इस तरह से लिख सकते हैं। Drug have become very common in society, आप जानते ही हैं कि नशा जो है कॉमन सोसाइटी में आम हो चला है, और it is a social devil which makes the person hollow from inside. और जो है ये एक सामाजिक राक्षस की तरह है जो इंसान को अंदर ही अंदर खोखला कर देता है। Drugs are of many kinds but basically the harmful ones are the narcotic drugs, ठीक है। नारकोटिक ड्रग्स जो है वो बहुत ज़्यादा हार्मफुल होते हैं। इसके अलावा ड्रग्स बहुत सारे तरह के होते हैं। इस तरह से आप सब कुछ बताते हुए इन पैराग्राफ को आप पढ़ेंगे तो आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा। बहुत ईजी है, आराम से आप इसको पढ़ सकते हैं और याद भी कर सकते हैं। इसके बाद आपका नेक्स्ट जो पार्ट है इसमें और ऑप्शन में इसमें है water is very precious, some scientist even go to the extent of saying that the third world war may be fought on the issue of water. मतलब कुछ साइंटिस्टों का मानना है, देखो वाटर तो बहुमूल्य है ही, लेकिन कुछ साइंटिस्ट का मानना है कि जो थर्ड वर्ल्ड वार होगा वो वाटर को लेकर यानी पानी को लेकर ही होगा। Keeping in view the need for saving each drop of water, अगर हम पानी की ज़रूरत को समझें और उसके एक एक बूंद को बचाने का प्रयास करें तो उसके बारे में एक आपको आर्टिकल लिखनी है। आपका नाम दे दिया है विपिन और वंदना ऑफ कांगड़ा, ठीक है। तो आपको इस तरह से ये नाम और ये प्लेस यूज़ करना है। तो यहाँ पर जो है सीधा सीधा, क्योंकि आपको राइट एंड आर्टिकल लिखना है, तो आर्टिकल राइटिंग में आप सीधा सीधा जो है वंदना के बारे में है, वंदना ने लिखा है तो वंदना लिख देंगे, ठीक है। और यहाँ पर जो है principal sir, worthy teacher and all my friends, myself Rohit, यहाँ पर रोहित है तो यहाँ पे आप रोहित की जगह यहाँ पे क्या करेंगे, वंदना कर देंगे, ठीक है। यहाँ पे थोड़ा थोड़ा मिस्टेक हो कोई तो उसको चेक कर लेना। तो इस तरह से आप इसको लिखते हुए वहाँ पे समझा देंगे कि वाटर क्या है, कितना प्रीसियस है, इसके बारे में हम बहुत समय से पढ़ते आ रहे हैं। इस चीज़ों को आसानी से आप समझ सकते हैं, इसको इसी तरह से आपको समझाना है, ठीक है। इसको आप इसी पैराग्राफ से, आप जब इस पैराग्राफ को पढ़ लेंगे तो आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा। जहाँ जहाँ चीज़ें कुछ समझाने की होंगी वहाँ पे मैं आपको समझाता ही जाऊँगा, ठीक है। तो at last I want to say that save water save life, तो ये आप स्लोगन जरूर लिख देंगे, ये आपका काम हो जाएगा। अब आते हैं सेक्शन सी लिटरेचर पे।
अब आपके बुक से जो है यहाँ पे क्वेश्चंस आ रहे हैं, इन क्वेश्चंस को जो है हम सॉल्व करने वाले हैं। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं आपका सेक्शन सी का सॉल्यूशन। तो इसमें पहला जो आपका पार्ट है, इसमें एक छोटा सा आपको एक पोएट्री सेक्शन दी गई है। इस पोएट्री को आपको पढ़ लेना है। पढ़ने के बाद में जो है आपको इसके आंसर्स देने हैं। तो देखिए सबसे पहले आपसे क्या पूछा गया है, <clears throat> name the poet, poem and the poet. तो ये कौन सा पोएट है और कौन इसका पोएट है और कौन सी पोएम है ये आपको बताना है। पोएम का नाम जो है वो कीपिंग पोएट है और उसके बाद में आपका पोएट जो है पाब्लो नेरुदा है। तो यहाँ पर ये आंसर हो जाएगा इसका। सेकंड जो क्वेश्चन है इसमें क्या पूछा गया है वो देखिए। सेकंड क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है what would the man sorry what would the fisherman not do. तो मछुआरा क्या नहीं करेगा? तो आंसर हो जाएगा the fisherman not do hurt और injure the whales in the seas. मछुआरे जो समुद्र में वेल को चोट नहीं पहुंचाएँगे, ठीक है ना। तो ये आप, आपका आंसर हो जाएगा। उसके बाद में what would the man gathering salt to salt do. तो नमक इकट्ठा करने वाला आदमी क्या करेगा? तो he must take care of his hurt hands. जो है वो क्या करेगा, वो अपने जो उसका चोटिल हाथ है जिस पे हाथ चोट लगा हुआ है उसकी देखभाल उसको करना चाहिए, ठीक है ना। What would the man gathering salt do, वो क्या करना चाहिए, तो उसको अपने हाथ, जिस चोटिल हाथ है जिस पे चोट लगी हुई है उसको जो है केयर करनी चाहिए। और ऑप्शन में जो है आपको यहाँ पे दिया गया है फॉलोइंग करेक्ट ऑप्शंस जो है आपको चूज करने हैं। फर्स्ट पार्ट जो है इसमें पूछा गया है what does the poet compare to a late winters monsoon. तो पोएट ने जो है, कवि ने जो देर से आने वाली सर्दी है उसकी तुलना किससे की है? तो यहाँ पे आ जाएगा आंसर आपका, उसने करी है मदर्स पेल वाइट फेस से, ठीक है। तो यहाँ पे डी ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा। उसने अपनी माँ की पीली सफ़ेद चेहरे से जो है इस उसकी कंपेयर जो की है। उसके बाद में सेकंड क्वेश्चन जो है what was hidden behind the smile of the poetress when she was leaving. तो जब वो पोएट्रेस जो है कवि, जो कवित्री है, जब वहाँ से छोड़ती है या वहाँ से जाती है तो उसको जो है क्या मतलब उसके स्माइल के पीछे जो है छिपा रहता है, तो लव फॉर हर मदर छिपा रहता है। बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद में which thought did she put away, तो उसने कौन सी सोच को दूर किया, तो यहाँ आंसर हो जाएगा the thought of her mother's pale and aged faces. तो उसकी माँ के पीले रंग के, पीले रंग का चेहरा और उसका जो है एज्ड फेस यानी बूढ़ा चेहरा और पीले, पीले रंग का और बूढ़ा चेहरा जो है उसको जो है क्या करा, दूर किया। तो डी ऑप्शन जो है आपका करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद आ जाइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे। यहाँ पर जो आपको आठवां क्वेश्चन पूछा गया है उसको देखिए।
What had been put on the bulletin board, तो बुलेटिन बोर्ड पर क्या लिखा गया था? तो आंसर हो जाएगा the bulletin board notified the general public about an order from Berlin. तो नोटिस बोर्ड ने जो है या बुलेटिन बोर्ड ने आम जनता को एक आदेश के बारे में बताया जो कि बर्लिन से था। और it state that only German was to be taught to students in the schools of Alsace and Lorraine. ठीक है, तो इसमें जो है ये बताया गया था, इसमें ये कहा गया था कि एलिस और लॉरेन के स्कूलों के स्कूलों में छात्रों को केवल जर्मन ही पढ़ाया जाएगा। इसके बाद सेकंड जो क्वेश्चन है इसकी बात करते हैं। तो यहाँ पूछा क्या गया है, what is Saheb looking for in the garbage dumps, where where he and where he has come from. वो कहाँ है और वो कहाँ से आया है, ये भी आपसे पूछा गया है। तो चलिए इसके सॉल्यूशन को देखते हैं। Saheb looking for gold, Saheb looking for gold और other what something valuable in the garbage dumps. तो साहेब जो है उसमें क्या देखते हैं, तो साहेब जो है कचरे में <clears throat> सोने की तलाश या कह सकते हैं दूसरे शब्द में मूल्यान, कुछ मूल्यवान चीज़ों को कचरे के ढेर में जो है ढूंढते हैं या खोजते हैं। He had come from Bangladesh, वो कहाँ से आए थे? तो वो आए थे बांग्लादेश से। He came here with his mother because due to the storm he lost his home and गांव फील्ड्स इन ढाका। तो वो अपने माता जी के साथ में यहाँ पे आए थे। और क्यों आए थे? क्योंकि स्ट्रॉम ने जो है उसके होम को और उसके जो फील्ड्स हैं ढाका में जो थे उसको नष्ट कर दिया था। So they left Dhaka and came there. तो ये इसका आंसर हो गया। उसके बाद में हु वॉज मुकेश, तो मुकेश कौन था? सभी को पता है कि मुकेश कौन था। तो यहाँ पर जो हो जाएगा आपका Mukesh is a child labour who work in a glass bangle making factory that is situated in Firozabad. Mukesh एक बाल मजदूर है जो फिरोजाबाद में स्थित जो है चूड़ी बनाने वाली फैक्ट्री में काम करता है। और thought Mukesh belongs to a poor family which is engaged in bangle making. He is he dreams of becoming a motor mechanic when he grows up. और मुकेश क्या सोचता है कि हालांकि मुकेश जो है एक गरीब परिवार से ताल्लुक़ रखता है जो कि चूड़ी बनाने का ही काम करता है, लेकिन जैसे जैसे वो बड़ा होता है तो उसका मोटर मैकेनिक बनने का जो है एक सपना उसके साथ बढ़ता है या उसका सपना जो है वो देखता है। उसके बाद जो है चौथा क्वेश्चन है, इसमें क्या पूछा गया है, what is misadventure that William Douglas speaks about. तो यहाँ पर जो है सीधा सीधा पूछा गया है कि कौन सा ऐसा मिस, मिस एडवेंचर है या बोल सकते हैं कि एक टाइप की दुर्घटना टाइप है, मिस एडवेंचर ही है, जो विलियम डगलस जो है उसके बारे में बात करते हैं। तो the misadventure that William Douglas speak about is the one where he was thrown into a swimming pool by an older boy. तो वो मिस एडवेंचर जैसा कुछ था ही नहीं, उसी की बात कर रहे हैं। तो विलियम डगलस उस दुर्घटना के बारे में बात कर रहे हैं जहाँ पर उन्हें एक लड़के द्वारा जो है स्विमिंग पूल में फेंक दिया गया था। He found it difficult to breathe and almost drowned. वो जो है उसको, वह लगभग मतलब उसको बहुत ज़्यादा उसको सांस लेने में कठिनाई हुई और वो लगभग मानो कि डूब ही गया था। He made three unsuccessful attempts to jump out of the water. और उसने तीन जो है, अ, बाहर आने के लिए असफल प्रयास किए, तीन बार पानी से बाहर आने के लिए। और he would have drowned if someone hadn't brought him out of the water. अगर कोई उसे पानी से बाहर नहीं लाता तो वो ज़रूर डूब जाता। ठीक है, तो इस तरह से इसका आंसर हो जाएगा। यही मिस एडवेंचर जो था विलियम डगलस जिसने इसके बारे में बताया है। पांचवा क्वेश्चन है, why was crofter so talkative and friendly with the peddler. तो यहाँ पर देखें, the crofter was living alone, he had no wife and children and was happy to get someone to talk to in his loneliness. Crofter जो है वो अकेला रहता था, उसकी वाइफ और बच्चे नहीं थे, और उसको बहुत खुशी हुई जब उसने देखा कि उसके अकेलेपन को दूर करने के लिए उससे कोई बात करने के लिए है। So he was talkative and friendly with the peddler. ठीक है, तो ये यहाँ पे आंसर हो जाएगा, यहाँ पे ये हटा दो आप। इसके बाद आपका नेक्स्ट जो क्वेश्चन है उसकी बात करते हैं। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है इसमें देखिए, why did peddler think that the world was a rat trap. तो जो पेडलर क्यों सोचता है कि दुनिया जो है चूहे की जाल है। तो यहाँ पर the peddler consider the whole world as a big rat trap, its sole purpose being to set baits of for people. The joy and rich, riches of his world are nothing but tempting bites, and anyone who is tempted by them was captured by the rat trap which completely closed in on him.
तो पैडलर ने जो है पूरी दुनिया को एक बड़ा चूहे चूहे का जाल माना है, बहुत बड़ा चूहे का जाल माना है, जिसका एकमात्र उद्देश्य जो है, इस दुनिया का एकमात्र उद्देश्य यही है कि वो लोगों के लिए चारा डालना है और खुशियाँ और दौलत और कुछ नहीं बल्कि लुहावने सुहावने फंदे हैं जो कोई भी, जो कोई भी उसके द्वारा लुभ सकता है, यानी कि कोई भी उस लालच में पड़ सकता है और वो चूहे के जल में फंस जाता है और जो एक बार उसमें फंस जाता है तो पूरी तरह से जो उसमें बंद हो जाता है। तो इस तरह से पैडलर जो है वो सोचता है कि वर्ल्ड एक जो है रैट ट्रैप है। इसके बाद जो नेक्स्ट जो क्वेश्चन है आपको आंसर करना है, how did instructor built a swimmer out of Douglas. तो इसमें सीधा सीधा इसमें पूछा क्या गया है कि जो इंस्ट्रक्टर था, जिसको हम प्रशिक्षक भी बोल सकते हैं, तो उसने कैसे डगलस डगलस में से एक स्विमर का निर्माण किया। तो इसके बारे में हम लिख सकते हैं, the instructor very gradually and patiently built a swimmer out of Douglas. तो प्रशिक्षक ने बहुत धीरे धीरे और धैर्यपूर्ण हो करके जो है डगलस में से एक तैराक को निकाला या बनाया। For three months he did not even ask Douglas to put his face inside the water. उसने लगभग तीन महीने डगलस को तो अपना चेहरा भी पानी के अंदर न डालने के लिए जो है कहा भी था या फिर फोर्स भी नहीं किया। All these three months he trained him with a rope attach to his belt. और इन तीन महीनों में जो है उसने उसे बेल्ट से जोड़ कर के रस्सी के माध्यम से जो है तैयारी कराई। He was made to swim back and forth like this और this was the first piece of his training. और उसने इस तरह से आगे पीछे तैरने के लिए उसको बनाया कि उसको पता भी नहीं चला और ये प्रशिक्षण का उसका पहला भाग था। After three months he was asked to put his face inside water. और तीन महीने तक इस ट्रेनिंग के बाद में उसको बोला गया कि वो जो है पानी में जाए। After a few weeks the author's fear began to decrease and he did not panic as much. और कुछ ही सप्तों में जो है यहाँ पर उसके चेहरे से जो डर था वो धीरे धीरे कम होने लगा और वो जितना भी परेशान होता था वो भी कम होने लगा। Hence the instructor ask him to kick himself to swim. और उसके बाद जो है निर्देशक ने उसको कहा कि तुम जो है खुद जो है लात मार करके तैरना शुरू करो। और this was the last piece of the author's training और यही जो है उसका अंतिम पड़ाव था ट्रेनिंग का। He did this whole routine for seven months और इस तरह का जो रूटीन है उसने सात महीने तक फॉलो कराया। After which all the pieces of his training were complete and now he just had to put them all together और इस तरह जो है उसने सभी स्टेप्स को कंप्लीट करा दिया है। अब उसको ये सारे काम एक साथ ही करने, कराने होंगे। The instructor finally asked him to swim the whole pool on his own और उसके बाद जब सारे जो स्टेप्स को बोला कि उसने सब कुछ एक साथ करो तो इंस्ट्रक्टर इंस्ट्रक्टर ने, प्रशिक्षक ने उसको फाइनली कहा कि जाओ तुम स्विमिंग करो पूरे पुल के अंदर। Thus we can say that the instructor built a swimmer out of Douglas bit by bit और पीस बाय पीस. ठीक है? तो हम कह सकते हैं प्रशिक्षक ने डगलक में से एक तैराक को बाहर निकाला धीरे धीरे या फिर आराम आराम से। इसके और पार्ट में mention the hazards of working in the glass bangle industries. तो इसके हजार्ड्स क्या क्या हो सकते हैं? तो glass bangle industry has mo many health hazards. तो ग्लास बैंगल इंडस्ट्री जो होती है इसके बहुत सारे बहुत सारे जो हेल्थ हजार्ड्स होते हैं, क्योंकि यहाँ पे क्या बन रहा है, कांच बन रहा है, इसलिए तो इसके कौन कौन से हो सकते हैं और बता देते हैं। हजार्ड्स मतलब जो है नुकसान, तो इस नुकसानों को हम वन बाई वन डिस्कस कर लेंगे तो आसानी रहेगी समझने में। It usually employs small children, और जो है ये ग्लास वाली जो इंडस्ट्रीज़ हैं इसमें सब आमतौर पर जो है छोटे बच्चों को ही रोज़गार मिलता है। और it is illegal to employ very young children in hazardous industries. और ये जो है ये बहुत ही ज़्यादा क्या है, ख़तरनाक है, ख़तरनाक भी है और गैर कानूनी है, जो कि छोटे बच्चों से आप इस तरह के इलीगल काम कराते हैं। But certain forces like middleman और मनी लेंडर्स, पुलिस और politician combine to entrap the poor workers. और लेकिन जो है कुछ चीज़ें जो हैं, कुछ बल जो हैं, जो अज्ञात बल जो है, मिडल मैन है और मनी की प्रॉब्लम है, मनी लेंडर्स जो मांगते हैं, पुलिस हैं, पॉलिटिशियंस हैं, ये सारे के सारे जो है इस तरह के काम जो है पुअर वर्कर से करा लेते हैं। Let us first consider the place where the bangle makers work. अगर हम पहले बात करें कि जहाँ पर बैंगल मेकर्स चूड़ी बनाने वाले काम करते हैं तो वहाँ पर क्या होता है, it is a cottage industry, ये जो है कुटीर उद्योग है। They work in the glass furnaces with the high temperature, और ग्लास फर्नेस में जो है ये हाई टेम्परेचर में काम करते हैं। और द डाइनिंग सेल्स।
Dingy cells are without air and light. और यहाँ पर जो है इनकी जो हवा और प्रकाश के जो है डिंगी कोशिकाएँ होती हैं, ठीक है, इनकी जो वहाँ पर जो काम करते हैं वहाँ पर जो वातावरण होता है वो हवा और प्रकाश का होता है। Boy and girl work hard during day day next to lines of flames of the flickering oil lamps. तो जो है यहाँ पर लड़के और लड़कियाँ यहाँ पर लपटों के बीच में कड़ी मेहनत से दिनों दिन काम करते हैं। They weld pieces of coloured glasses into circles of bangles. Their eyes are more adjusted to the dark than the light outside. और क्या है कि वे रंगीन कांच के टुकड़े की चूड़ियाँ जो है उनको दिखाई देती हैं, उसके इर्द गिर्द ही रहते हैं, तो उनके बाहर के जो उजाला है, जो बाहर का जो आउटसाइड का जो उजाला है, उससे ज़्यादा अंधेरा उनको उनकी आँखों में दिखाई देता है। यही कारण है, this is why they often end up losing their eyesights before they become adults. और यही कारण है कि वो वयस्क होने से पहले ही अक्सर अपनी आँखों की रोशनी जो है खो देते हैं। और glass blowing, weldings and soldering pieces of glass are health hazards. तो जो ग्लास कांच को जो हम उड़ाते हैं, साथ साथ में उसको वेल्डिंग करके जो उसके एंड को चिपकाते हैं और कांच को जो सोल्डरिंग वगैरह करते हैं, वो स्वास्थ्य के लिए एक बड़ा खतरा है। Even the dust from the polishing the glass of the bangles adversely affect the eyes. और जब पॉलिश करते हैं ग्लास बैंगल्स को तो ये भी बहुत बुरी तरह से आंखों को जो है प्रभावित करता है। इवन एडल्ट्स गो ब्लाइंड, और कई वयस्क तो अंधे भी हो जाते हैं। Thus the surroundings, prevailing conditions and the type of job involved all prove risky to the health of the workers. तो यहाँ के जो कंडीशंस हैं, यहाँ के जो चारों तरफ का वातावरण है और यहाँ का जो काम जिस तरह का है वो पूरा का पूरा जो है रिस्की है, यानी कि सभी श्रमिकों के लिए जोखिम भरा है और उनके स्वास्थ्य के लिए भी जोखिम भरा होता है। तो इस तरह से जो है इसके हेल्थ हजार्ड्स जो है हो सकते हैं। इसके बाद आते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अब नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, do you think the third level was a medium of escape by Charlie and why? तो क्या आपको लगता है कि तीसरा स्तर जो है एक माध्यम था जो चार्ली जो है क्या कर सकता था, उससे बच सकता था। तो यहाँ पे देखिए, Jack Finney story the third level interweaves between fantasy and reality. ये जो है आपका जैक फैनी की जो कहानी है थर्ड लेवल, ये जो है फैंटेसी यानी कि, अ, बोल सकते हैं वास्तविकता और फैंटेसी के बीच में जो है ये एक, अ, कह सकते हैं छोटी सी कहानी है। The third level is medium of escape for Charlie from the parents harsh realities of modern life which is full of insecurities, fear, war and worry and tensions. तो ये जो है यहाँ पर देखिए जो तीसरा स्तर जो है चार्ली के लिए आधुनिक जीवन की वर्तमान कठोरता और वास्तविकता से बचने का एक माध्यम है, जो जिसमें जो है असुरक्षा भी है, भय भी है, युद्ध की चिंता भी है और तनाव भी है। ठीक है, it is a safe route for Charles to go to Galesburg in order to escape from trouble. और जो है चार्ली अगर इससे बचने, मुसीबत से बचने के लिए अगर चार्ली गलस, अ, गैल्सबर्ग जाता है तो ये एक सुरक्षित मार्ग होगा। इसीलिए so he tries to purchase two tickets for Galesburg और उसके बाद में from the third levels of Grand Central जो है ये आपका इलिनोस के जो ग्रांड सेंट्रल से वो जो है दो टिकट खरीदने की कोशिश करता है। और the third level is merely a fantasy that exist in Charlie's mind only. जो थर्ड लेवल है वो एक जो है एक छोटा सा क्या है, एक कल्पना सा ही है जो चार्ली के दिमाग में मौजूद रहता है। His psychiatrist friend Sam called it a walking dream wish fulfillment. In reality, Charlie fails to cope up with the modern world, which is full of fears and worries. He just wanted to escape. तो यहाँ पर जो है उसका जो, अ, मनोचिकित्सक दोस्त है सैम, वो जो है आपका ड्रीम विश फुलफिलमेंट वाला जो है बंदा है, यानी कि जो बोल सकते हैं कि एक जो है इच्छा पूर्ति वाला मित्र है। In reality Charles fails to cope up with the modern world which is full of fears and worries. और अगर वास्तविकता में बात करें तो चार्ली आधुनिक दुनिया का सामना करने में विफल रहता है, उसको जो है भय और चिंता लगी रहती है। He just wanted to escape, वो केवल उनसे बचना चाहता है। He, he takes it for a reality And plans to go Galesburg और जो है इसको जो है वो सच मान लेता है कि ही टेक्स फॉर रियलिटी और इन सब चीज़ों को वो सच मान लेता है और इसीलिए वो जो है गेल्सबर्ग जाने के लिए जो है वो प्लान कर लेता है। He even exchanges his new bills of three hundred dollars for old style bills और इसकी वजह से ही जो है अपने नए बिलों को 300 डॉलर्स में ओल्ड बिलों में बदलवा देता है। But he is never able to find the third level और लेकिन इस, उसके बावजूद भी वो जो है थर्ड लेवल को फाइंड आउट नहीं कर पाता। और it is because the third level has existed in his fantasy only ये ऐसा इसलिए था क्योंकि जो थर्ड लेवल था वो केवल उसके ख्वाबों की ही कल्पना थी। Hence it can be well ascertained that the third level is a medium of escape for Charlie. और हम कह सकते हैं कि इसीलिए यह एक अच्छी तरह से पता लगाया जा सकता है कि तीसरा स्तर जो है चार्ली के लिए बचने का एक माध्यम था। It is only his escapist fantasy और उसको जो है, उसको बचने की एक कल्पना मात्र थी ये। इसके और पार्ट में जो है why is Antarctica the place to go to to understand the earth present past and future तो अंटार्कटिका को एक ऐसे प्लेस के बारे में क्यों समझा जाता है जो अर्थ का पास्ट प्रेजेंट और फ्यूचर सब कुछ बता सकता है? तो यहाँ पर जो है अंटार्कटिका इसके बारे में लिखा गया the continent of Antarctica is full of secrets of earth past जो कॉन्टिनेंट अंटार्कटिका महाद्वीप जो है, ये पृथ्वी के भूत वर्तमान और भविष्य के रहस्यों से भरा पड़ा है। Secrets of earth past present and future और इसके बाद में through the study of this continent अगर इस महाद्वीप के अध्ययन के माध्यम से one may understand the reason behind the division of the super continent Gondwana into present day globe. तो कोई भी इस महाद्वीप के गोंडवाना के वर्तमान विश्व में विभाजन के पीछे का कारण जो है समझ सकता है। It is study its study may reveal the importance of mountains and rocks like Cordilleran folds and pre Cambrian granite shields. जो है इसका अगर स्टडी जो है, ये स्टडी जो है वो बहुत सारे चीज़ें, यानी स्टडी मतलब इसके अध्ययन से कार्डिनल फोल्ड और प्री कैम्ब्रियन ग्रेनाइट शील्ड जैसे पहाड़ और उसके चट्टानों का महत्व का पता जो है चलाया जा सकता है। Antarctica was also the part of the habitat of dinosaurs in the pre human earth. और जो है आप अगर कहें हम इसमें तो अंटार्कटिका जो है पूर्व में जो डायनासोर निवास करते थे उसका भी ये हिस्सा माना जाता है। The future of the earth is dependent on its present. और जो है फ्यूचर जो है, आने वाला समय जो है अर्थ का, वो किसके ऊपर डिपेंडेंट होता है? उसके अभी के वर्तमान पे। In the continent of Antarctica one can get a clear picture of consequences of the depletion of the natural resources. अगर हम बात करें तो अंटार्कटिका महाद्वीप में कोई भी बिल्कुल साफ सुथरी पिक्चर्स जो है वो देख सकता है कि क्या हुआ था, जो नेचुरल रिसोर्सेज जो हैं वो धीरे धीरे क्या हुए, धीरे धीरे जो है प्राकृतिक संसाधन कैसे कैसे ख़त्म हुए, उसकी एक स्पष्ट तस्वीर जो है यहाँ से मिल सकती है। और इसके अलावा जो है the ice sheets are breaking and thus global warming is getting in. और जो आइस के जो वहाँ पर जो छोटे छोटे से या फिर बड़े बड़े से परतें हैं वो धीरे धीरे टूट रही हैं और ग्लोबल वार्मिंग जो है वो इसमें बढ़ रहा है, या बोल सकते हैं ग्लोबल वार्मिंग की सेटिंग हो रही है, स्थापना हो रही है। Also the beauty of the existing ice covered ocean is a source of inspiration to do whatever is possible to save and preserve its natural resources. और हम कह सकते हैं कि जो आपका मौजूदा बर्फ़ के ढेर जो हैं महासागरों की तुलना से अपने प्राकृतिक संसाधनों को बचाने और उसको संरक्षित करने का जो है ये क्या कर रहे हैं, प्रेरणा का स्रोत दे रहे हैं, ठीक है। और thus Antarctica is definitely the place to go to understand the world. इसी प्रकार जो अंटार्कटिका है वो निश्चित रूप से दुनिया को समझने की जगह है जिसमें पास्ट, फ्यूचर एंड प्रेजेंट जो है काउंट किया जा सकता है। तो इस तरह से इस लाइन को आप जो है इस आंसर्स को लिख सकते हैं। आंसर नंबर जो है eleven, answer any five of the following in twenty, ten to twenty words. Who is tiger, tiger king, why does he get that name? The Maharaja of Pratibandapuram was called the tiger king. जो महाराजा थे प्रतिबंधपुरम के, उनको ही जो है टाइगर किंग कहा जाता था। At the time of his birth the astrologers declared that the prince would have to die one day. उसके जन्म के समय जो ज्योतिषी ने घोषणा कर दी थी कि राजकुमार को एक दिन मरना ही होगा। The prince was only ten days old. उस समय जो है वो केवल दस दिन का ही था।
ठीक है, 10 days old. He asked the astrologer to reveal how he will die. उसके मृत्यु के बारे में ज्योतिषी को बताने के लिए कहा गया। And the astrologer said that his death would come from a tiger. और जो ज्योतिषी है उसने कहा कि इसकी मृत्यु जो है एक टाइगर से होगी। The young prince groaned and said let's tiger beware. और उसने जो है वो जब वो बड़ा हुआ तो उसने क्या कहा कि बाघों से सावधान रहना है। And decide to kill 100 tigers. और उसने 100 टाइगर्स जो है मारने का जो है निश्चय किया। और he thus got the name Tiger King. और इसी प्रकार उसका नाम जो है टाइगर किंग पड़ गया। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, what are the indications for the future of the mankind. तो यहाँ पर जो है भविष्य के लिए क्या संकेत हैं वो आपको बताना है। तो यहाँ पर सीधा सीधा है, the rapid increase in population, availability of limited resources and uncontrolled burning of fossil fuels has created a blanket of carbon dioxide around the world, which indicates a dark future for humankind, which can be controlled by in implementing quick actions to protect the environment. तो यहाँ पर सीधा-सीधा भविष्य के लिए क्या संकेत है, तो यहाँ पर भविष्य के लिए सीधा-सीधा ये संकेत है कि जनसंख्या में बहुत जोरों से वृद्धि हो रही है, तेज़ी से वृद्धि हो रही है, ठीक है, और रिसोर्सेज जो हैं वो भी सीमित हैं, और ईंधन के अनियंत्रित रूप से जलाने से जो है कार्बन डाइऑक्साइड का एक आवरण जो है वो बनता जा रहा है, ब्लैंकेट की तरह आवरण बनता जा रहा है, और जो है एक डार्क फ्यूचर के बारे में यानी कि एक काले भविष्य की ओर ये संकेत दे रहा है, जिसे पर्यावरण की रक्षा के लिए <clears throat> ठीक है, संकेत दे रहा है human kind which can controlled by implementing, जिसे पर्यावरण की रक्षा द्वारा ही जो है हम उससे निजात पा सकते हैं, उससे बच सकते हैं, उसका नियंत्रण कर सकते हैं। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें पूछा गया है what does third level refer to. The third level refer to the subway of the Grand Central Station that takes passenger to Galesburg Illinois. और the third level on the station was medium of escape for Charlie the narrator from the harsh realities of modern life. It provided him the base where he could, uh, interview fantasy and reality. तो ये चीज़ तो हमने अभी अभी डिस्कस भी किया था क्वेश्चन में। उसके बाद जो है आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है उसकी बात करते हैं। इसमें सीधा सीधा पूछा क्या गया है इसको देख लेते हैं। इसमें आपसे पूछा गया है who was doctor Sadao, where was his house. तो यहाँ पर जो है सीधा सीधा पूछा गया है कि डॉक्टर सदाव कौन थे और डॉक्टर सदाव का जो है घर कहाँ था, ये आपको बताना है। तो चलिए हम इसको अब सॉल्व कर लेते हैं फटाफट। तो इसमें बोला गया है Doctor Sadao was famous surgeon and scientist of Japan. तो डॉक्टर सदाओ जो थे वो फेमस सर्जन भी थे और साइंटिस्ट भी थे जापान के, ठीक है ना। जापान जो है एक जगह है। इसके बाद में he was a sympathetic man who remained loyal to his profession even in adverse situation. और कह सकते हैं कि जो डॉक्टर सदाओ थे वो जो है बहुत ही सहानु सहानुभूति पूर्वक पूर्ण व्यक्ति थे, जो विपरीत परिस्थितियों में भी अपने पेशे के प्रति वफादार रहे थे। He lived in the ancestral square stone house in Japan. वो जो है एंसेंट्रल स्क्वायर स्टोन घर में जापान में रहते थे, built upon rocks above a narrow beach on the Japanese coast, जो कि जापानी तट पर एक सक्रिय समुद्र तट के ऊपर चट्टान के ऊपर बनाया गया था। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें पूछा क्या गया है, what will doctor Sadao do to get rid of the man. तो डॉक्टर सदाओ ने उस आदमी से छुटकारा पाने के लिए क्या किया? तो यहाँ पर doctor Sadao was a man of considerate nature. जो डॉक्टर सदाओ थे वो विचारशील स्वभाव के थे। He had given a lease of life to the wounded enemy soldiers at the risk of his life. उसने अपनी जान जोखिम में डालकर शत्रु के घायल शत्रु सैनिक को जीवन दान दिया, ठीक है, instead of killing him after treatment. उसको मारने के बजाय जो है उसको जो है उसको ट्रीटमेंट किया, मतलब ट्रीटमेंट के बाद उसको मारा नहीं, बल्कि जो है क्या करा उसने, किलिंग नहीं किया बल्कि उसका ट्रीटमेंट किया। Doctor Sadao arranged for a boat, food and clothing to send the enemy back to the nearby island. और डॉक्टर सदाओ ने जो है एक बोट का अरेंजमेंट किया, उसके लिए फूड और क्लॉथ का भी जो है अरेंजमेंट किया, उसको जो एनिमी को वापस किसी आसपास के आइसलैंड पे भेजने के लिए। The man took the Korean boat and escape to the freedom. और जो आदमी था वो कोरियन नाव ले गया और आज़ादी के लिए वहाँ से भाग निकला। इसके बाद जो नेक्स्ट पार्ट है इसमें आपसे पूछा गया what will the Maharaja do to find the required number of tigers to kill. यहाँ सीधा सीधा पूछा गया है कि what will the Maharaja do to find the required number of tigers to kill. उसने जो रिक्वायर्ड नंबर्स ऑफ टाइगर जो किल करने के लिए महाराजा ने क्या किया ये आपको बताना है, ठीक है ना। तो as he killed all the tigers of his village so he decided to get marry a girl who not only belongs from a royal family but also has a large number of tiger in her village in the view that his father is law.
will let him kill all the tigers. तो महाराजा ने जो है अपने नंबर्स की पूर्ति करने के लिए क्या करा कि उसने जो है एक ऐसी लड़की से शादी किया जो ऐसे रॉयल ख़ानदान से बिलोंग करती हो, जो उस गांव में रहती हो जहां पर बहुत सारे टाइगर्स रहते हों और उसके फादर जो है वो कोई भी ऐसा नियम ना बनाए, या फिर कह सकते हैं उसके ससुर बोल सकते हैं कि ऐसा नियम कोई ना बनाए जिससे वो टाइगर्स को ना मार सके या फिर उसको टाइगर मारने की पूरी आज़ादी हो। तो इस तरह से जो है इसका सॉल्यूशन आपने देखा। ये आपका क्वेश्चन पेपर था। काफ़ी जो है क्वेश्चंस हल्के फुल्के थोड़े से आपको जो है घुमाए फिराए गए हैं। क्वेश्चंस को थोड़े थोड़े जो है बेसिक्स क्वेश्चंस तो थे ही, साथ साथ में थोड़े से घुमाए गए हैं जिनके आंसर्स को थोड़ा पिक करना आसान नहीं था, लेकिन मैंने आपको गाइड कर दिया। अब आसानी से आप जब एक बार इस पेपर को देखेंगे और दोबारा पढ़ेंगे, दोबारा समझेंगे तो आपको आसानी से समझ में आ जाएगा। आर्ट्स कॉमर्स साइंस के स्टूडेंट्स कमेंट कर सकते हैं आपके कौन से सब्जेक्ट को सॉल्यूशन देना है। सबसे ज़्यादा साइंस स्टूडेंट्स के कमेंट आ रहे हैं, तो अभी साइंस स्टूडेंट्स के लिए जो है नेक्स्ट वीडियो बनेगा। Thank you very much, have a good day.